जय हिंद, जय भारत साथियों। साथियों, अभी मैंने एक वीडियो डाला था कि बैंक वाला आपकी गाड़ी नहीं छीन सकता, वो काफी वायरल हुई, तीन मिलियन से ज्यादा लोगों ने उसको देखा। लोगों ने बहुत सारे सवाल भी किए, लोगों ने, कई लोगों ने बताया कि सर हमारी तो गाड़ी उठा कर ले गए, अब हम क्या करें। वैसे तो आपकी अगर गाड़ी कोई लीगल तरीके से उठा कर ले गया है तो उसे रोका भी जा सकता है, उसे वापस भी मंगवाया जा सकता है, वो भी अधिकार है। अभी लेटेस्ट घटना बताता हूं, हमारे दिल्ली में एक घटना घटी, एक साथी ने वो वीडियो देखा और उनकी गाड़ी लोग उठा करके ले गए। उन्होंने हमारी कर्जा मुक्ति अभियान की जो कर्जा मुक्ति सेना है उसको फोन किया, हमारे लीडर्स को कि आइए मेरे साथ ऐसा ऐसा हादसा हो गया। हमारे लीडर ने बताया कि आप सबसे पहले तो वहीं पर जहां से गाड़ी उठी है वहां के पुलिस स्टेशन में जाकर के कंप्लेंट करिए और सौ नंबर पर फोन करिए। पहले तो सौ नंबर फोन किया उन्होंने कि मेरी गाड़ी पार्किंग में थी और वो बिना बताए उठाकर ले गए, चोरी करके ले गए, जबकि उनके साथ पुलिस वाले भी आए थे, क्योंकि आते हैं लोकल पुलिस वाले। वहां पर सौ नंबर पर फोन किया उन्होंने, उन्होंने पुलिस स्टेशन से पता करवाया और इधर इन्होंने सौ नंबर पर जो कंप्लेंट करी, जो थाने में एफआईआर करी और जो इंश्योरेंस कंपनी को उन्होंने लेटर भेजा, इधर इंश्योरेंस कंपनी को कंप्लेंट कर दी कि मेरी गाड़ी ऐसे ऐसे यहां से चोरी हो गई है, मुझे बिना बताए लेकर के गए, मुझे नहीं मालूम कौन लेकर गए, इंश्योरेंस क्लेम के लिए मैं प्रोसीड करना चाहता हूं। ये दोनों चीजें उन्होंने जो बैंक के मैनेजर थे, बैंक के लोग थे जिनसे उनका कम्युनिकेशन होता था, उनको व्हाट्सएप कर दी और पता चला दो घंटे बाद गाड़ी वहीं छोड़ दी, वापस वही लेकर के आए और गाड़ी को वहीं छोड़ दिया गया उसी पार्किंग में जहां से लेकर के गए थे। भले पुलिस वालों को साथ लेकर के आए, भले किसी को लेकर के आए, लेकिन ये काम इलीगल कर रहे होते, उन्हें भी पता है बिना नोटिस के कोई गाड़ी नहीं उठा सकता। यदि कोई आपकी गाड़ी लेकर जा रहा है, ले गया है, तुरंत एक्शन लीजिए और पुलिस को भी कंप्लेंट करिए, एफआईआर दर्ज कराइए ऐसे लोगों के खिलाफ, सौ नंबर पर भी कंप्लेंट करिए, इंश्योरेंस कंपनी को भी क्लेम के लिए बोलिए और वो सारी जानकारी बैंक को दीजिए कि मेरी एक इंस्टॉलमेंट बाउंस होने के बाद मुझे बिना बताए मेरी गाड़ी कैसे उठा ली गई। किसी को भी आपकी गाड़ी उठाने का अधिकार नहीं है और यदि फिर भी उठा ली गई है तो इनके खिलाफ एफआईआर करने के बाद आप कोर्ट जा सकते हैं। आप कोर्ट में जाइए और कोर्ट संज्ञान लेगा, बिना नोटिस भेजे कोई आपकी गाड़ी नहीं उठा सकता। एक इंस्टॉलमेंट बाउंस होने के बाद कोई रोड से आपकी गाड़ी नहीं छीन सकता। और यदि कहीं पर आपकी बिना जानकारी के ऐसा किया गया है तो ये पूरी तरह से इलीगल है, इसको स्वीकार मत करिए। आपको अपने अधिकारों का पता होना चाहिए। आपने लोन लिया, गाड़ी किस पर ली, आपने कोई गुनाह नहीं किया, कोई क्राइम नहीं कर दिया। अगर आप सरकार की गलत नीतियों के कारण लॉकडाउन के बाद, जीएसटी के बाद, नोटबंदी के बाद, नौकरी छूट जाने के बाद, व्यापार ठीक ना चल पाने के कारण कर्जा नहीं चुका पा रहे हैं, किस टाइम पर नहीं दे पा रहे हैं, तो बैंक जबरदस्ती नहीं कर सकता कि वो आकर के आपकी गाड़ी उठा ले, वो आपसे बात करेगा। और आपको भी, आपको भी अधिकार है, आप बैंक में जाइए, बात करिए, अपने लोन को रिस्ट्रक्चर कर सकते हैं, रीफाइनेंस कर सकते हैं, बहुत सारे विकल्प मौजूद होते हैं, अपनी इंस्टॉलमेंट को कम करा सकते हैं, अपने टेन्योर को बढ़वा सकते हैं, बहुत सारे मल्टीपल ऑप्शन आपके पास अवेलेबल हैं। बैंक में जाकर के बात करिए, डरना नहीं है, घबराना नहीं है। अगर गाड़ी चली भी गई है, मैंने आपसे कहा था यदि किसी का घर, किसी की गाड़ी इलीगल तरीके से चली भी गई है तो भी मत घबराइए, उसको वापस भी दिलवाया जाएगा। किसी के साथ भी अन्याय अत्याचार हुआ होगा उसको स्वीकार नहीं करेंगे। मैं आपके साथ हमेशा खड़ा हूं। कर्जा मुक्ति अभियान तब तक चलता रहेगा जब तक जिनके साथ अन्याय हुआ है, अत्याचार हुआ है, उन्हें न्याय ना मिल जाए, उन्हें उनकी चीज वापस ना हो जाए।